Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 11 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है गणित विषय से। और आज इसमें हम जिस टॉपिक को करना सीखेंगे वो है दशमलव संख्याओं का जोड़ना और घटाना। यानी जो दशमलव वाली संख्याएँ हैं उनको हम कैसे जोड़ते हैं और कैसे घटाते हैं, दोनों ही इस worksheet में सीखेंगे और दोनों ही टॉपिक बहुत ज़्यादा इजी हैं। सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि दशमलव संख्या में एक दशमलव बिंदु होता है, उसको ही हम दशमलव वाली संख्या कहते हैं। जैसे कि बारह दशमलव पाँच जीरो, इसको हम पचास नहीं पढ़ेंगे कि बारह दशमलव पचास, नहीं, बारह दशमलव पाँच जीरो, इस तरीके से हम इसको पढ़ेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो, जो सबसे पहला प्रश्न है कि आओ याद करें और पढ़कर तालिका को पूरा करें। आपको तो याद है कि हमने दशमलव संख्याओं के बारे में कुछ तो समझा हुआ है कि दशमलव संख्या के कौन-कौन से भाग होते हैं। यानी दशमलव के देखो दो भाग होते हैं, एक तो सीधे हाथ की तरफ, उल्टे हाथ की तरफ वाला, और एक होता है सीधे हाथ की तरफ, उल्टे हाथ की तरफ वाला भाग और सीधे हाथ की तरफ वाला भाग। दो भाग हैं दशमलव के, यानी एक तो लेफ्ट साइड है और एक राइट साइड है। अब जो लेफ्ट साइड होती है ना, अगर हम उससे शुरू करें तो सबसे पहले इकाई का अंक होता है, फिर दहाई का अंक होता है और फिर सैकड़ा, और इस तरह से आगे बढ़ता जाता है, हजार, दस हजार, लाख, है ना। लेकिन जो दाईं तरफ, राइट हैंड की तरफ जो अंक होते हैं उनको हम पता है क्या बोलते हैं, दशांश यानी एक बटा दस, शतांश यानी एक बटा सौ और सहस्त्रांश यानी एक बटा एक हजार। और आपको बता दूँ कि दशमलव के बाद ज्यादातर हम तीन अंकों तक डालते हैं, ये बात याद रखना कि मैक्सिमम तीन अंक होते हैं, इससे ज्यादा होते नहीं हैं, हम आमतौर पर ऐसा नहीं करते हैं। तो अब देखो, जैसे कि एक संख्या है दो सौ चौंतीस दशमलव पाँच पाँच आठ, दो सौ चौंतीस दशमलव पाँच पाँच आठ। अब हम इनका जो है स्थानीय मान ज्ञात करेंगे कि इनके जो स्थान वो किस मान पर आता है। जैसे कि देखो, अब दो सौ चौंतीस तो हमने लिख दिया, चार क्या हुआ, चार तो इसमें इकाई है, तीन दहाई है और दो सैकड़ा है, तभी तो हम बोल रहे हैं दो सौ। सैकड़े का मतलब सौ, दहाई का मतलब दस और इकाई का मतलब एक, यानी सैकड़े के स्थान पर जितना होगा उसको हम उतना ही बोलेंगे। जैसे सौ के स्थान पर दो है तो हम बोलते हैं ना दो सौ चौंतीस, दो सौ चौंतीस। फिर इसको बोलते हैं दशमलव। अब आगे की संख्याओं को अलग अलग पढ़ेंगे, पाँच पाँच आठ, यानी दो सौ दो सौ चौंतीस दशमलव पाँच पाँच आठ। अब संख्या है ये वाली बारह दशमलव छह दो पाँच। अब आपको इसको अलग अलग लिखना है इसके स्थानीय मान के अनुसार। अब देखो बारह में दो तो हो गया इकाई वाला अंक, और दहाई के दहाई पर कौन सा अंक आएगा? एक। सैकड़े पे कौन सा आएगा? है ही नहीं, तो आप वहां पर जीरो लगा दो या डैश मार दो। तो ये बन गया कितना? बारह। अब छह तो इसमें दशांश है, दो शतांश है और सहस्त्रांश कितना है? पांच। इस तरह से हम इसको पढ़ रहे हैं बारह दशमलव छह दो पांच। बारह हजार छह सौ पच्चीस नहीं पढ़ेंगे क्योंकि बीच में दशमलव भी है, उसको भी पढ़ना है। फिर इसके बाद एक संख्या है पांच सौ, क्योंकि सैकड़े पे कितना है? पांच, तो पांच सौ, और दस पर कितना है? दो, यानी बीस हो गए, और इकाई का मतलब एक ही होता है तो ये पांच हो गए, तो पांच सौ बीस और पांच, पांच सौ पच्चीस दशमलव एक छह नौ। संख्या क्या बन गई? पांच सौ पच्चीस दशमलव एक छह नौ। इस तरह से हम पढ़ते हैं कौन? दशमलव वाली संख्याओं को। अब आपको समझ में आया? अब हम आगे दशमलव वाली संख्याओं को जोड़ना सीखेंगे कि आखिर उन्हें हम जोड़ते कैसे हैं। बहुत आसान है। तो अगर अगर आपके पास दशमलव वाली दो संख्याएं, एक तो हो गई पच्चीस दशमलव चार पाँच और एक हो गई छियालीस दशमलव पाँच पाँच। जब हम जमा करते हैं तो बड़ी संख्या और छोटी संख्या का कोई फर्क नहीं होता, चाहे आप बड़ी संख्या को ऊपर रख लो या छोटी संख्या को नीचे रख लो या ऊपर रख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बस जो ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको दशमलव के नीचे दशमलव ही लिखना है और इसी तरह से उत्तर में भी दशमलव के नीचे दशमलव ही आएगा। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर तो चार चार अंक है, दो अंक इधर, दो अंक इधर, नीचे वाली संख्या में भी दो अंक इधर, दो अंक इधर, तो बहुत आराम से इसकी जमा हो जाएगी। और यही जो यहाँ पर स्टेप्स भी लिखे हुए हैं, कैसे स्टेप्स लिखे हैं, हमेशा एक तो याद रखना कि हम राइट साइड से शुरू करते हैं, राइट टू लेफ्ट जाते हैं, यानी दाएं हाथ से बाएं हाथ की तरफ। तो सबसे पहले किसको जोड़ते हैं, जैसे जमा में हम करते हैं ना वैसे ही करना है बिल्कुल। तो पांच और पांच, पांच और पांच को जोड़ा, उत्तर आया दस। दस को पूरा नहीं लिखते, दस का इकाई वाला जीरो लिखेंगे और जो एक है वो अगले पर क्या हो जाएगा, हम उसको अगले पर कैरी कर लेंगे, यानी अगले पर ले जाएंगे, अगले अंक के ऊपर। तो चार के ऊपर हमने लिख दिया एक, ठीक है, चार और एक पांच, फिर पांच और पांच, फिर दोबारा दस आ गया, तो दस की जीरो और एक को अगले अंक के ऊपर लेके जाएंगे यहाँ पर। पांच और एक छह और छह बारह, बारह का कितना लिखेंगे, केवल दो लिखेंगे, और एक कहाँ चला जाएगा, अगले अंक के ऊपर।
एक और दो तीन और चार सात, तो हमारा उत्तर आ गया बहत्तर दशमलव जीरो जीरो, या हम इसको बहत्तर भी कह सकते हैं। इस तरह से हम इसको आपस में जोड़ते हैं। अब बिल्कुल सेम ऐसे ही दशमलव संख्याओं का घटाना, आगे जब हम प्रैक्टिस के क्वेश्चन करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। आपके पास दो संख्याएं हैं बड़ी, अब ये याद रखना है कि घटाने में बड़ी संख्या हमेशा ऊपर आएगी। जैसे चवालीस दशमलव नौ जीरो और पंद्रह दशमलव सात पाँच। याद रखना है दशमलव के नीचे दशमलव, डेसिमल के नीचे हमेशा डेसिमल ही करना है, इसको आगे पीछे नहीं खिसकाना, खिसकाओगे तो आपका उत्तर गलत आएगा। अब देखो चवालीस पॉइंट नौ जीरो में से पंद्रह पॉइंट सात पाँच को घटाना है। अब आप जीरो में से तो पांच नहीं घटा सकते, घटा सकते हो जीरो, आपके पास तो जीरो चीजें हैं। तो जैसे मैंने बताया आप जीरो में से पांच, यानी आपके पास तो कुछ भी नहीं है, उसमें से पांच किसी को दूसरे को दे सकते हैं? नहीं दे सकते। तब ये जीरो क्या करता है, अगले वाले से एक दहाई ले लेता है, तो यानी एक अंक ले लेता है। जब ये एक अंक इस जीरो के साथ मिलता है तो ये तो बन जाते हैं दस, और यहाँ नौ में से घटकर एक घट जाएगा तो बच जाएंगे आठ, याद रखना है, ठीक है। अब हम दस में से तो पांच चीजें किसी को दे सकते हैं, तो दस में से पांच गया पांच, फिर यहाँ पे बचे थे आठ, आठ में से सात गया एक, दशमलव के नीचे दशमलव याद रखना है। फिर चार में से पांच जा सकता है, आपके पास चार चीजें हैं और आपको पांच देनी है, नहीं दे पाओगे, तो आप क्या करोगे, अगले वाले से कहोगे भाई एक दे दे मुझे। जब ये एक इसके पास आएगा तो ये तो बन जाता है चौदह, और इसमें से एक घट जाता है तो ये रह जाएगा तीन। चौदह में से पांच जा सकते हैं, चौदह में से पांच चीजें गई, बचा नौ, और तीन में से एक चीज गई, बचा दो। तो इस तरह हमारा उत्तर क्या आया, उनतीस दशमलव एक पाँच, उनतीस पॉइंट एक पाँच। इस तरीके से हमें जमा करना है और घटा करना है। अब चलिए चलते हैं अभ्यास की ओर। आओ अभ्यास करें। संख्या पिरामिड, देखिए बहुत मजेदार खेल है यहाँ पर। पहेली को हल करने के लिए प्रत्येक संख्या नीचे दी गई संख्याओं, दो संख्याओं के योग के बराबर होनी चाहिए। यानी हर बॉक्स में जो भी आप नंबर भरोगे उसके नीचे वाले जो दो बॉक्स में जो दो संख्याएं होंगी वो दोनों को जोड़ के तब ऊपर वाली संख्या बननी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि मान लो अगर आप यहाँ पर कोई संख्या लिखते हो तो यहाँ पर भी आपको संख्या पता होनी चाहिए। इन दोनों को आपस में जब आप प्लस करोगे तभी इसको लिख पाओगे। बहुत मजेदार खेल है, कैसे, लेकिन यहाँ पर कुछ हिंट भी दे रखा है, वो देख लेते हैं। नीचे से पहली पंक्ति के बाएं बॉक्स से शुरू करें, यानी हमें शुरू कहां से करना है, यहां से। अब यहां पर ऊपर तो लिखा है 2.7 और यहां पर लिखा है 0.8, लेकिन ये वाली संख्या हमें शुरू करनी है तो कैसे लाएं? हमें ये पता है कि ये वाली संख्या और ये वाली संख्या को अगर मैं प्लस कर दूं तो 2.7 बनता है। तो अगर मैं 2.7 में से इसको घटा दूं, जैसे कि मैंने यहां घटा दिया, तो मेरी ये वाली संख्या आ जाएगी 1.9। चाहे तो आप इसको फिर बाद में जमा भी करके देख सकते हो, 1.9 और 0.8 को जब आप जमा करोगे ना, यहाँ पे करके दिखाऊं, ज़ीरो पॉइंट आठ, नौ और आठ सत्रह, <clears throat> एक पहुँचा, दो दो पॉइंट सात बन गया नहीं बन गया? तो इस तरह से अब हमें बाकी की संख्याएँ पूरी करनी है। लेकिन एक हिंट और भी दे रखा है। दूसरी पंक्ति के मध्य बॉक्स के लिए 0.8 दे रखा है और यहाँ पे दे रखा है 2.7 इन दोनों को मिला के ये वाली संख्या बनेगी। तो इन दोनों को मिलाओ जल्दी से तो बनेगा 3.5 3.5 इस तरीके से अब आपको सारी संख्याओं को भरना है। बहुत मज़ेदार है, मैं एक एक चीज़ आपको कर करके दिखाऊँगा। अब देखो, अब जैसे हमें ये वाली संख्या चाहिए तो ये वाली, तो देखो अब क्या होगा 3.5 और ये वाली संख्या को जोड़ दूँगा तो 7.6 बनेगा, लेकिन ये वाली संख्या तो पता ही नहीं है कितनी है। तो 7.6 में से अगर हम 3.5 को घटा दें, ठीक है, तो कितना आएगा, 6 में से 5 गया एक पॉइंट, सात में से 3 गया 4, तो ये वाली संख्या आ गई 4.1। इन दोनों को जोड़ के देख लोगे ना आप, अगर इन दोनों को जोड़ लोगे तो उत्तर यही आएगा। अब जब मेरे को ये संख्या मिल गई और ये मिल गई तो ये भी निकल जाएगी, क्योंकि मुझे पता है 2.7 और ये वाली जो संख्या होगी इसका जोड़ 4.1 होना चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पे कर रहा हूँ 4.1 में से 2.7 घटा दूँ तो मेरा उत्तर अपने आप आ जाएगा। देखो एक में से 7 नहीं जा सकता तो 4 से ये एक लेगा, बन गए 11 और यहाँ रह गए 3, 11 में से 7 गए 4, 3 में से 2 गया 1 पॉइंट का पॉइंट, तो यहाँ वाली संख्या भी आ गई 1.4। देखा कितनी सारी संख्या भर गई। अब हमें पता है ये वाली जो संख्या होगी वो 2.7 जमा 3.5 होनी चाहिए, क्योंकि यही तो बता रखा है कि जो भी ऊपर की संख्या होगी उसके नीचे वाली संख्या का दोनों का जोड़ होना चाहिए। तो 2.7 और 3.5 को जमा कर लो, 7 और 5 12, 1, 2 और 1 3 और 3 6, तो बन गई 6.2। अब इसको और इसको जोड़ लो, 6.2 और 7.6 को हमने जोड़ा तो हमारा उत्तर आएगा 8 और 13, 13.8। मैं अभी आपको साफ-साफ लिख के भी दिखा दूँगा, ये तो मैंने कैलकुलेशंस आपको बताई हैं कि इस तरीके से हमें करना है। तो हमारी सारी संख्या आ गई। अब मैं आपको साफ तरीके से दिखाता हूँ कि कौन-कौन सी संख्या कहाँ-कहाँ पर आएगी। तो इस तरह से आपकी जो पिरामिड है उसकी संख्याएँ इस तरीके से आएँगी। अब चलते हैं अपने बाकी के अभ्यास के प्रश्नों पर। इन पर 1 2 3 4 5 6 7 8 ये कैसे हल करने हैं मैं आपको अब दिखा रहा हूँ। पहला प्रश्न है कि चार दशमलव तीन पाँच और पैंसठ दशमलव जीरो छो जीरो छः का योग बताएँ। ठीक है, अब आप देखो, आप ऐसे भी लिख सकते हो चार दशमलव तीन पाँच और उसके नीचे पैंसठ दशमलव, दशमलव के नीचे दशमलव ही लगाना है, पैंसठ दशमलव जीरो छः। आप चाहे इसको ऐसे भी लिख सकते हो या बड़ी संख्या ऊपर लिख के अब चार दशमलव तीन पाँच, अब हमें अंक तो सारे बराबर बराबर करने हैं क्योंकि दशमलव के नीचे दशमलव आना ही है, तो छह के नीचे कुछ नहीं है तो यहाँ जीरो अपने आप लगा सकते हो, तब भी इसका उत्तर आपका यही आएगा। ठीक है, आप इसको ऐसे भी जोड़ सकते हो, पाँच और छः ग्यारह, हासिल पहुंचा इधर एक, ठीक, तो तीन और एक चार, मैंने यहाँ चार लिख दिया, फिर चार और पाँच नौ, दशमलव के नीचे लेकिन दशमलव याद रखना, चार और पाँच नौ और छः का छः छः, क्योंकि छः और जीरो छः ही होते हैं, तो उत्तर हमारा आ गया उनहत्तर दशमलव चार एक। उसके बाद इक्यासी दशमलव नौ और चौदह दशमलव एक पाँच का योग बताएं। बहुत आसान है, पहले ये वाली संख्या लिख दो, फिर ये वाली संख्या। अब आप कहेंगे इसमें जीरो कहाँ से आ गया, तो जीरो हमने संख्याओं के अंकों को बराबर करने के लिए किया है, क्योंकि ऊपर भी इधर भी दो अंक, इधर भी दो अंक, नीचे भी इधर भी दो अंक, इधर भी दो अंक। जब संख्याएं बराबर हो जाती हैं, उसके अंक बराबर हो जाते हैं, तो हमें जमा करने में या घटाने में आसानी होती है। तो पाँच का तो पाँच ही आ जाएगा, नौ और एक दस, दस पूरा नहीं लिखना, हासिल पहुंचेगा एक। ठीक है, दशमलव का दशमलव आ जाएगा दशमलव के नीचे, एक और एक दो और चार छः और आठ और एक नौ, छियानवे दशमलव जीरो पाँच इसका उत्तर है। फिर तीसरा प्रश्न है, नौ और तीन दशमलव चार पाँच नौ को जोड़कर उत्तर बताएं। अब देखो, जैसे कि अब आप कहेंगे यहाँ तो खाली नौ है, तो देखिए अंकों को बराबर करने के लिए नौ के बाद हमने, क्योंकि नीचे वाली संख्या में दशमलव के बाद तीन अंक थे, तो हमने ऊपर भी दशमलव के बाद तीन जीरो लगा दी, क्योंकि इससे संख्या में कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए हमने यहाँ पर तीन जीरो लगाई है। तो जीरो और नौ नौ, जीरो और पाँच पाँच, जीरो और चार चार, दशमलव के नीचे दशमलव, नौ और तीन बारह, ये आपका उत्तर आ जाएगा बारह दशमलव चार पाँच नौ। अब एक शाब्दिक प्रश्न, ज्योति नब्बे रुपये पाँच पैसे की दर से एक किलो सेब, पचपन रुपये पैंतालीस पैसे की दर से एक किलो संतरा और पैंसठ रुपये पैंतालीस पैसे के हिसाब से 500 ग्राम अंगूर खरीदती है। ज्योति द्वारा की खर्च की गई कुल राशि, जब भी कुल आता है इसका मतलब हमें जमा करना होता है, यानी प्लस करना होता है, जमा राशि की गणना करें। तो पहले हम इसको ऐसे लिख देंगे कि एक किलो सेब इतने रुपए के, एक किलो संतरा इतने रुपए के और 500 ग्राम अंगूर इतने रुपए के। फिर लिखना है खर्च की गई कुल राशि, कैसे जमा करेंगे। अब सभी संख्याओं को आपने इस तरीके से लिखना है, दशमलव के नीचे दशमलव ही आना चाहिए और अंकों के नीचे अंक ही आने चाहिए। पाँच और पाँच दस और पाँच पंद्रह का पाँच हासिल पहुंचा एक, जीरो और एक एक और चार पाँच और चार नौ, दशमलव के नीचे दशमलव आएगा। फिर पाँच और पाँच दस का जीरो हासिल पहुंचा एक, नौ और एक दस और पाँच पंद्रह और छः इक्कीस पूरा आ जाएगा दो सौ दस दशमलव पिचानवे रुपये, यानी दो सौ दस पॉइंट पिचानवे रुपये, ये आपका उत्तर है।
फिर इसके बाद है सात दशमलव आठ दो को तेरह दशमलव एक आठ चार से घटाएं। याद रखना घटाने में हमेशा बड़ी संख्या ऊपर लिखते हैं, तो मैंने बड़ी संख्या ऊपर लिखी। अब अंक के नीचे अंक आएंगे, चार के नीचे दो, आठ के नीचे आठ और दशमलव के नीचे दशमलव और तीन के नीचे सात। ठीक है, अब आपको इसको घटाना है। देखिए चार में से दो गए, दो आ गए, आठ में से आठ गए, जीरो आ गए, फिर दशमलव के नीचे दशमलव और तेरह में से सात गए छः, तो उत्तर आ गया छः दशमलव जीरो दो। इसके बाद है नौ दशमलव आठ में से छः दशमलव एक पाँच घटाएं। तो मैंने अभी आपको बताया था अंकों को बराबर करने के लिए हम जीरो का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पर हम कर देंगे नौ दशमलव आठ जीरो और क्योंकि नीचे दशमलव के बाद संख्या में दो अंक हैं इसलिए हमने जीरो लगा के उसको बराबर कर दिया, माइनस छः दशमलव एक पाँच। अब जीरो में से पाँच नहीं जा सकता तो इससे हम एक हासिल ले लेंगे, तो ये बन जाएगा दस और ये बन जाएंगे सात। तो दस में से पाँच गए पाँच, सात में से एक गया छः और यहाँ हो गए दशमलव के नीचे दशमलव, नौ में से छः गए तीन, उत्तर आ गया तीन। फिर अगला प्रश्न है कि तीन दशमलव तीन दो तीन को सात से घटाएं। अब यहाँ तो दशमलव के बाद तीन अंक वाली संख्या है और यहाँ केवल एक ही अंक है, तब हम क्या करते हैं, अंकों को बराबर करने के लिए दशमलव के बाद उतने ही जीरो लगा देंगे, एक दो तीन, क्योंकि यहाँ पर नीचे भी तीन अंक हैं दशमलव के बाद, इसलिए। अब आप इसको आराम से घटाओ। देखिए जीरो में से तीन नहीं जा सकते, जीरो में से दो नहीं जा सकते, भाई ये आगे से हासिल मांगेगा, उधार मांगेगा, लेकिन हम ले ही नहीं सकते। तब ये सब जाएंगे सात के पास, तो सात अपने में से एक उधार देगा, सात तो बन गया छः, अब यहाँ पर बन गए दस। अब ये इससे उधार मांगेगा तो ये रह गए नौ और ये बन गया दस। अब ये इससे एक उधार मांगेगा तो ये भी नौ और ये बन गया दस। अब ऐसे हमें घटा करनी पड़ेगी, दस में से तीन गया सात, नौ में से दो गया सात, नौ में से तीन गया छः, दशमलव के नीचे दशमलव और छः में से तीन गया तीन। यह आपका उत्तर है। और आठवां प्रश्न है कि 26 किलोमीटर 56.8 किलोमीटर से कितना कम है। तो जब हमें अंतर निकालना है तो हमें ऐसे करना है, ऊपर बड़ी संख्या लिखो, नीचे छोटी संख्या लिखो। अब यहाँ तो है छप्पन दशमलव आठ, ठीक है, ये वाली जीरो लगाने की वैसे जरूरत है नहीं आपको, यहाँ पे जीरो मत लगाओ, ठीक है। अब क्योंकि दशमलव के बाद यहाँ एक अंक है और इसमें से घटाने वाली संख्या में कोई भी अंक नहीं है, तो आप अपने आप से दशमलव के बाद जीरो लगा दो, ठीक है। आठ में से जीरो गया आठ और दशमलव के नीचे दशमलव, छह में से छह गया जीरो, पांच में से दो गया तीन, उत्तर आ गया तीस दशमलव आठ। ये आपका उत्तर होगा। तो अब एक जरूरी सूचना, हमने टेलीग्राम ऐप पर भी एक चैनल loveneeshsirkiclass के नाम से खोला है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से आप उस लिंक को ज्वाइन करके उस ग्रुप को ज्वाइन करें loveneeshsirkiclass को, और वहां पर आपको इस वीडियो का और इसके अलावा आपकी क्लास के अन्य वीडियो का लिंक भी वहां पर मिल जाएंगे।
तो वहाँ से आप इसको लिंक को लेकर सीधा यूट्यूब पर पहुँच जाएँगे, आपको कहीं ढूँढने की ज़रूरत नहीं है। ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस वीडियो और चैनल को खूब लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से जल्दी loveneesh sirkiclass चैनल के सब्सक्राइबर्स को 50 के यानी 50,000 तक पहुंचा दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएँ और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण जरूर करवाएँ, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है और उसके बाद भाई स्कूल भी जाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।